आना पड़ता था देश का इमानदा टैक्सपेर हमेशा से सरकारी पैसे की बरबादी से परियोजनाव में देरी से ब्रस्टाचार से नफद करता है जब वो देखता है कि उसकी गाड़ी कमाई से दिये हुए टैक्स से गरीब का नहीं बलकि किसी ब्रस्टाचारी का भला हो र रहा है तो उसका खिन्द होना स्वाभाविक है पैसे की इसी बरबादी को रोकने के लिए विभागों में सरकारों में तानमेल को बढ़ाने के लिए पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान लागू किया गया है अब चाहे विबिन्द राज्य सरकारे हो अलग-अलग सर प्लाकारी विभाग हो कंस्ट्रक्शन से जुड़ी एजन्सियां हो या इंडस्ट्री के लोग हो सब एक ही प्लेटफॉर्म पर आ रहे हैं पी-एम गतिशक्ती देश में ट्रांस्पोर्ट के अलग-अलग माध्यमों को जोड़ने मल्ति मोडल कनेक्टिविटी के काम को भी लिगति दे रहा है आज देश में रिकॉर्ड तेजी से हाइवे बन रहे हैं एरपोर्ट बन रहे हैं बोटरवे बन रहे हैं नए पोर्ट बन रहे हैं और इसमें भी सबसे बड़ी बात यह कि इने अब इस तरह तैयार कि हाइवे बहतर तरीके से रेलवे स्टेशनों से कनेक्ट हो रेलवे स्टेशन एरपोर्ट से कनेक्टिविट हो लोगों को ट्रास्पोर्टेशन के दोरां सिमलेस कनेक्टिविटी भी मिले चाथियों 21 सदी में तेजी से आगे बढ़ने के लिए हमें देश के सामर्त का सही इस् दान भी देना चाहता है एक समय था जब भारत में व्यापार कारोबार और टूरीजम के लिए वाटर वेज का बड़े पहमाने पर इस्तमाल होता था कि इसलिए कि इतने ही शहर नद्यों के किनारे बसे नद्यों के किनारे इतना उद्यों की विकास हुआ लिकिन इस सामर्त को पहले सेक्ड़ों वर्षों की गुलामी और प्रियाजादी के बाद की सरकारी उदाजिन्ता ने तबाह कर दिया अब भारत अपनी इस जलशक्ति को बढ़ाने पर काम कर रहा है देश में सौ से जादा वोटर वेंच और विक्सिप किये जा रहे हैं भारत की नदियों में आधुनिक क्रूज चले व्यापार भी हो तूरिजन भी हो इस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं केंद्र सरकार ने बंगला देश सरकार के सहयोग से गंगा और बंब पुत्र नजियों के बीच बॉटर वें लिंग स्थापित करने पर भी काम किया है मैं आज देश के लोगों को इस से जुड़ी भी एक जानकारी देना चाहता हूँ 13 जन्वरी 2023 को काशी से वाराणसी से एक कुरूज जा रहा है जो 32 किलोमेटर लंबे बॉटर वे से होते हुए बंगला देश से होते हुए डिबरुगर तक पहुंचेगा ये पूरे विश्व में अपनी तरह का अभुद्पुर्व कुरूज होगा ये भारत में बढ़ते कुरूज टूरिजम का भी प्रतिविम बनेगा मैं पस्चिम बंगाल के लोगों से भी आगर करूँगा कि इसका जरूर लाब उठाए वैसे आज मैं एक और बात के लिए विशेश तोर पर बंगाल के लोगों को नमन करना चाहता हूँ बंगाल के लोगों में देश की मिट्टी के प्रצिध जो प्रेम रहा है उसका तो मैं हमेशा कायल रहा हूँ देश के विबिन हिस्सों को जानने के लिए देश के विबिन हिस्सों में ब्रमन के लिए बंगाल के लोगों में जो उत्सा होता है वो अध्वूत होता है बहुत से लोग पहला मोका मिलते ही किसी और देश में गुमने निकल जाते हैं लेकिन बंगाल के लोग हमेशा अपने देश को प्राश्विक्ता देते हैं बंगाल के लोग परियटन में भी नेशन फर्स की भावना को लेकर चलते हैं और आज जब देश में कनेक्टिविटी बढ़ रही है रेलवे, हाइवे, आइवे, वाटरवे, आधुनिक हो रहे हैं तो इससे इजब ट्रावेल भी उतना ही बढ़ रहा है इसका बड़ा लाब बंगाल के लोगों को भी मिल रहा है साथियों गुर्देव टेगोर्द्वार रचीत प्रसिद्ध पंक्तियां है ओ ओमार देशेर माटी तुमार पौरे ठेकाई माथा यानि हे मेरे देश की माट मैं तुमारे आगे अपना सर जुकाता हूँ आज हाजी के इस अमरित काल में मात्व भूनी को सर्व पर ही रखते हुए हमें मिलकर काम करना है आज पूरी दुनिया भारत को बहुत बरोसे देख रही है इस बरोसे को बनाए रखने के लिए हर भारतिये को पूरी शक्ति राष्ट निर्मान में करना है हर पल का उप्योग राष्ट निर्मान में करना है देज सेवा के कारियों में हमें रुकना नहीं है इनी सब्दों के साथ मैं इनेक परियोजनाओं के लिए बंगाल को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ फिर एक बार आपका अभिवादन क करता हूँ और मैं अपनी बात को सबाब्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद